Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं कीमोथेरेपेटिक एजेंट के में हम अपना next chapter, sorry next lecture, lecture number five है ना, जहां आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कौन से एजेंट्स, tetracyclines और sulphonamides के बारे में। ठीक है, आओ फटाफट इसके बारे में जानते हैं। हाँ बेटा, एक चीज मैं हमेशा रिपीट कर रहा हूं ये टॉपिक पढ़ाते हुए, क्योंकि ये टॉपिक जो चैप्टर नंबर 12 है कीमोथेरेपेटिक एजेंट्स, ठीक है ना, ये जो एजेंट्स हैं हम लोग कहीं ना कहीं pharmaceutical chemistry D pharm first year में पढ़ चुके हैं। तो आप लोग जो टॉपिक कॉमन है दोनों में उनको साथ लेके चलें, ठीक है। तो उसमें क्या रहेगा, आप लोगों को साथ में कंबाइन करके चलेंगे तो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री भी तुम्हारी रिवाइज होती चलेगी, आगे जाकर के exitexam में तुम लोगों को हेल्प करेगी। और दोनों को साथ लेकर चलोगे तो जो पुराना पढ़ा हुआ वो रिवाइज भी हो जाएगा और नया अच्छे से समझ में भी आएगा। और पुराना नहीं पढ़ना है तो इसको भी पढ़ो फिर डायरेक्ट, ठीक है ना। तो देखो टेट्रासाइक्लिन, टेट्रा मतलब चार, साइकिल मतलब चार साइकिल, ठीक है ना। तो ए बी सी डी चार साइकिल है, इसके बारे में हम पहले भी जान चुके हैं। तो हम लोग इसको क्या बोलते हैं, टेट्रासाइक्लिन बोल देते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ी सी नंबरिंग करके दिखा दी मैंने कि अगर नेमिंग की बात आती है फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री के हिसाब से तो इसकी नेमिंग कैसे क्या रहेगी। तो these are the class of antibiotic, ये भी क्या है, एंटीबायोटिक है, having a nucleus of four cyclic rings. तो कभी क्वेश्चन आ जाए objective, which chemotherapeutic agents has four cyclic rings, तो याद रखना tetracyclines, है ना, ये सब ऑब्जेक्टिव बनते हैं। आगे आते हैं, all tetracyclines are obtained from soil actinomycetes. जो सॉइल में पाए जाने वाला एक ऑर्गेनिज्म है एक्टिनोमाइसिटीज, उससे प्राप्त होते हैं ये। The first to be introduce was chlor tetracycline. जो सबसे पहला लाया गया, इंट्रोड्यूस हुआ, वो क्लोर टेट्रासाइक्लिन था इन 1948 में under the name aureomycin. Clear है? तो कहां से मिलते हैं हमको ये, ठीक है, सबसे पहला कौन सा आया, okay. They are also called broad spectrum antibiotic. इनको हम लोग ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक क्यों कहते हैं, क्योंकि ये ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव हर तरीके की वैरायटी को किल करने की क्षमता रखते हैं। Mode of action, mechanism of action जो कि सिलेबस में नहीं है, बट एक लाइन में अगर हम समझना चाहें कि क्या है, तो टेट्रासाइक्लिन प्राइमरीली बैक्टीरियोस्टैटिक, ये किल नहीं करेंगे, उसकी ग्रोथ को रोक देते हैं। कैसे? इनहिबिट प्रोटीन सिंथेसिस। क्या करते हैं, प्रोटीन की सिंथेसिस, जो जरूरी प्रोटीन बनती है बैक्टीरिया के अंदर, उसको ये बनने नहीं देंगे। क्यों नहीं बनने देंगे? क्योंकि थर्टी एस राइबोसोम जो प्रोटीन बनने में हेल्प करता है उसको ये क्या कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं। इतना सा बस, ठीक है ना, ज्यादा नहीं। आगे आते हैं क्लासिफिकेशन। तो टेट्रासाइक्लिन को हम तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, शॉर्ट एक्टिंग, इंटरमीडिएट एक्टिंग और लॉन्ग एक्टिंग। तो शॉर्ट एक्टिंग के अंदर tetracycline, chlor tetracycline, oxytetracycline and intermediate acting में डेमेसाइक्लोसाइक्लिन, मेथासाइक्लिन, डॉक्सीसाइक्लिन और मीनोसाइक्लिन, ठीक है ना। तो इस तरीके से शॉर्ट एक्टिंग, लॉन्ग एक्टिंग और इंटरमीडिएट एक्टिंग, इनके ड्यूरेशन के हिसाब से कितनी देर ये लोग काम करते हैं। दूसरा, on the basis of origin, origin के आधार पर किया जाए कि ये प्राप्त कहां से हो रहे हैं हमें, तो नेचुरल, सेमी सिंथेटिक और प्रोड्रग। प्रोड्रग मतलब जो बॉडी के अंदर जाके एक्टिवेट होंगे, अदरवाइज नॉर्मल फॉर्म में वो एक्टिव ड्रग नहीं होते हैं। तो नेचुरल के अंदर टेट्रासाइक्लिन, क्लोरोटेट्रासाइक्लिन और डेमेसाइक्लो, डेमेक्लोसाइक्लिन, और सेमी सिंथेटिक के अंदर डॉक्सीसाइक्लिन, लाइमेसाइक्लिन और मैक्लोसाइक्लिन, और प्रोड्रग के अंदर आता है रोली टेट्रासाइक्लिन, लाइमेसाइक्लिन एंड पाइपासाइक्लिन। क्लियर है बातें? आगे चलें तो बेसिस ऑफ ओरिजिन हो गया और on the basis of duration, तो किसी भी आधार पर कर सकते हो, ये ज्यादा बेटर है ड्यूरेशन वाला, ये तुम लोगों को याद भी होगा। डोज की बात करें, जैसा हमेशा बोलता आया हूं मैं, डोज कोई भी तुम्हें एक या दो याद कर लेनी। यहां पर थोड़ा बेटा डोज को मैंने किस तरह से लिखा हुआ समझने की कोशिश करना, क्योंकि यहां पर थोड़ा सा इसका यूज है उसी हिसाब से लिखा हुआ है। जैसे टाइजेसाइक्लिन की जो डोज है वो 100 एम जी लोडिंग डोज है, फॉलोड बाय 50 एम जी 12 आवरली, यानी कि सबसे पहले शुरुआत में 100 एम जी देंगे, उसके बाद हम 50-50 एम जी की 12-12 घंटों में डोज देंगे, ठीक है ना। आईवी ओवर 30-60 मिनट, तीस, 30 से 1 घंटे के अंदर दिया करेंगे हर 4-5 दिनों, फॉर 5 टू 14 डेज, लगभग 5 से 14 दिनों के लिए। तो यहाँ पे लोडिंग डोज हो गई और ये कैसी हो गई, मेंटेनेंस डोज। इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, मेंटेनेंस डोज, ठीक है ना। तो ये याद कर लेंगे। दूसरा क्या है, जैसे कि डेम, डेमे, डेमेक्लोसाइक्लिन, तो जैसे कि बैक्टीरियल या प्रोटोजोअल इन्फेक्शन हो गया है तो उस केस में एडल्ट की बात करें तो 150 मिलीग्राम एवरी 6 आवर, इतना लिख के छोड़ सकते हो। लेकिन क्योंकि मैंने यहाँ पे एक लिखने का तरीका है, यानी कि जो अब तक पढ़ते आए हो तो कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हो। एक तरीका और है कि 150, uh, fifty milligram every 6 hour और 300 मिलीग्राम एवरी 12 आवर, ठीक है ना। यानी कि जो हम लोग इस तरह लिखते हैं क्यू ट्वेल्व एच, इस तरह अगर नहीं लिखना चाहते हो लेकिन ये मीनिंग पता होना चाहिए तो इस तरह से लिख सकते हो। Gonorrhoea is treated with 600 M G on the first day, then 300 M G every 12 hour for 4 days. तो ये लोडिंग डोज हो गया, ये हमारा मेंटेनेंस डोज हो गया, ठीक है ना। बच्चों की बात करेंगे, लगभग जो 8 साल के हैं, 8 साल से बड़े हैं, dose is based on body weight. Generally क्या रहेगा, डोज बॉडी वेट के हिसाब से लेता है, लेकिन यूजुअल डोज जो आमतौर पर डोज रहती है 1.65 टू 3.3 मिलीग्राम पर किलोग्राम होता है, मिलीग्राम पर केजी, ठीक है ना। For body weight every 6 hour, हर 6-6 घंटे में देनी है, और 3.3 टू 6.6 मिलीग्राम पर KG for body weight every 12 hour, ठीक है ना, milligram per KG of body weight. बात समझ में आ रही है? तो ये इस तरह से खोल के लिख दिया मैंने, तुम लोग इसको कंबाइंड चिपका के लिख सकते हो। जैसे कि यहाँ पर क्या लिख सकते हो, जैसे 150 है तो इसको क्या कर दोगे, वन फिफ्टी एम जी, ठीक है ना, every six hour, every six hour ऐसे कर दोगे। बात समझ में आ गई, क्लियर है? ओके। अब इसी तरह डॉक्सीसाइक्लिन की बात करें तो बैक्टीरियल प्रोटोजोअल इन्फेक्शन हो जाए तो डॉक्सीसाइक्लिन एडल्ट के केस में कैसे जाएगा? Adult and children older than eight year, जो एडल्ट है या आठ साल से बड़े बच्चे हैं, ठीक है, तो इनकी डोज क्या है, who weigh more than forty five kilogram. तो यहाँ पे मैंने पूरा बच्चों का वेट दे रखा है कि कितना कितना वेट होना चाहिए। ये सब नहीं लिखना चाहते तो मत लिखो, सीधा डोज लिखो इसके आगे इस तरीके से hundred M G every twelve hour, ठीक है, hundred M G Q twelve H है ना, हर बारह घंटे में। Then hundred M G once a day, ठीक है, ये हो गया लोडिंग डोज, ठीक है, लोडिंग डोज रहती है इसके अंदर। फिर मेंटेनेंस डोज चलती है, शुरुआत में ज्यादा दिया जाता है फिर कम दिया जाता है। कितना हो गया, hundred milligram for first day, then hundred milligram once a day, हर बारह बारह घंटे पे। फिर उसके बाद पर डे, पर डे चलने वाली है, कितनी, हंड्रेड एम जी, ठीक है ना। Then fifty to hundred M G every twelve hour. तो इस तरीके से मैंने ये सारी डोज लिखी हुई है, ये डोज आपको देख लेनी है, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज और मेरे को बतानी थी, बात बाकी सब सही है, hundred M G once a day, ठीक है ना। You should take the first dose one और टू डेज बिफोर ट्रेवल। अच्छा मलेरिया वाला है ये, मलेरिया वाला, ये समझाना था मेरे को, ये थोड़ा सा समझने वाली चीज है। मलेरिया, अगर आपको लगता है कि कहीं पे मलेरिया है या आप किसी ऐसी जगह जा रहे हैं जहां पे मलेरिया होने की संभावना है, तो देखो अडल्ट और बच्चों के लिए क्या है, hundred M G once a day, सौ एम जी पर डे लेनी है। You should take the first dose one और टू डेज बिफोर ट्रेवल, चलने से एक या दो दिन पहले आपको ले लेनी है। To an area where malaria may occur, यानी कि मान लो कहीं मलेरिया फैला हुआ है और आपको वहां जाना है, तो आप डॉक्टर के पास जाएं और उनसे कहें कि हमें ऐसी जगह जाना है जहां मलेरिया है, तो वो आपको बताएगा कि दवा कैसे कैसे खानी है, ठीक है ना। And continue taking the medicine every day throughout the travel and for four weeks after you leave the malaria area, ठीक है ना। जब तक आप ट्रेवल कर ले, मान लो वहां पे चार पांच दिन रहे, ठीक है, उसके बाद आपको चार हफ्ते तक, यानी कि लगभग एक महीना उसको खाते रहना है, जैसे अगर मलेरिया आया भी होगा बॉडी में तो किल हो जाएगा। क्लियर है? तो ये डोज वगैरह है, इसको आप याद कर लेंगे, किसी भी कोई भी दो या तीन सिंपल से डोज याद रख लेंगे, two hundred milligram at first, then hundred M G every twelve hour, इतना इतना याद रख लेंगे। और पूरा पूरा लिखना चाहते हैं तो पूरा पूरा लिख सकते हैं, वो चॉइस आपकी है। Oxytetracycline adult and teenager two से टू हंड्रेड फिफ्टी से five hundred milligram every six hours, children older than eight year, ठीक है ना, जो बॉडी वेट के हिसाब से डोज रहती है। अच्छा, इसमें एक चीज और है जो तुमको देखने को मिलेगी, हम्म, हम्म, जो tetracyclines होते हैं, इन्फेंट्स एंड टेट्रासाइक्लिन, ये हर किसी के नीचे लिखा हुआ है मैंने, infants and tetracycline, uh, infants and children 8 year of age and younger, जो इनसे ज्यादा जवान होते हैं, यानी 8 साल से छोटे बच्चे हैं। Tetracyclines are usually not used, 8 साल से नीचे के बच्चों में टेट्रासाइक्लिन का इस्तेमाल नहीं होता है, because tetracycline can permanently stain teeth, दांतों में कालापन कर देते हैं ये, है ना, बॉडी में इंटरेक्शंस होते हैं जिसकी वजह से दांतों में कालापन हो जाता है, ठीक है ना। तो डोज याद कर लेंगे, क्लियर है। ओके, इंडिकेशन की बात करें तो इंडिकेशन सबसे पहले आती है एम्पिरिकल थेरेपी। एम्पिरिकल थेरेपी क्या होती है? Tetracycline are often employed when the nature and sensitivity of the infecting organism can not be reasonably guessed. Infection किस ऑर्गेनिज्म की वजह से, कौन से बैक्टीरिया की वजह से, जब ये नहीं पता है तो हम नॉर्मल तौर पे टेट्रासाइक्लिन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। Tetracycline is the first choice of drug कब? वेनरल डिजीजेस। वेनरल क्या होती है? जो अपनी एसटीडी डिजीज होती है ना, एसटीडी वाली, chlamydial non septic urethritis STD है, यूटीआई वाली इन्फेक्शन वाली है जो। लिम्फोग्रेनुलोमा वेनरम, लिम्फोग्रेनुलोमा क्या होता है? जो अपना जो पार्ट्स होते हैं, वेजिनल पार्ट्स होते हैं, वहां पर क्या होता है, इन्फेक्शन हो जाता है। देन ग्रेनुलोमा इंग्विनेल, तो ये हो गई क्या, वेनरल डिजीज। एटिपिकल न्यूमोनिया में, कॉलरा में, ब्रूसेलोसिस में, प्लेग में, रिलैप्सिंग फीवर में, रिकेट्सियल इन्फेक्शंस में, तमाम जगह है जब ये बीमारियां होती हैं तो ये जो टेट्रासाइक्लिन है फर्स्ट चॉइस ऑफ ड्रग है, सबसे पहले इनका इस्तेमाल होता है। Then second choice tetanus, anthrax, actinomycosis, listeria infection for gonorrhoea in patient allergic to penicillin. Jin patient, जो पेशेंट एलर्जिक है, अ, पेनिसिलिन के लिए और उनको गोनोरिया हो रखा है, तो उन क्लास, उस केस में टेट्रासाइक्लिन सेकंड चॉइस होती है। फर्स्ट चॉइस पेनिसिलिन है, सेकंड चॉइस टेट्रासाइक्लिन है। क्लियर है? कॉन्ट्राइंडिकेशन अपनी वही सेम रहेंगी, हाइपर सेंसिटिविटी, प्रेगनेंसी, लैक्टेशन और चिल्ड्रन यंगर देन 9 या फिर 8 ईयर कर देंगे यहाँ पर। ये पक्का मार्क करेंगे। ये तुम्हारा बेटा क्वेश्चन है, आईएमपी डाल लो, ये क्वेश्चन तुम्हारा आने की संभावना बहुत ज्यादा है, 1 मार्क्स क्वेश्चन में आ सकता है कि which drug is not given to, uh, to, uh, to the children younger than 8 year, ठीक है ना, तो कौन सा आ जाएगा, tetracyclines आ जाएंगे। ओके, अब आते हैं sulphonamides, या इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सल्फा ड्रग्स भी कहते हैं। टेट्रासाइक्लिन क्लियर हो गया, ज्यादा कुछ नहीं था उसमें। तो sulphonamides और सल्फा ड्रग्स क्या है ये? Sulphonamides were the first antimicrobial agents AMA effective against pyogenic pus forming. Pyogenic का मतलब क्या होता है? पायोजेनिक का मतलब पस, जो पस है ना, जो पस भर जाता है, ठीक है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन। ये पहले ऐसे एंटी माइक्रोबियल्स थे जो कि पस फॉर्मिंग बैक्टीरिया के खिलाफ काम करते हैं। All sulphonamide may consider to be derivative of sulphanilamide. सबके सब किसके डेरिवेटिव हैं? Sulfanilamide, sulphanilamide, para amino benzene sulphonamide, Para amino benzene sulphonamide, इसके सबके सब क्या हैं, ये डेरिवेटिव है, इसी से बनते हैं, ठीक है। आगे आते हैं, मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो मैंने जैसा कहा मोड ऑफ एक्शन हमारे सिलेबस में नहीं है, बट कुछ स्टेट्स में एक आध चीजों के मोड ऑफ एक्शन कई बार पूछ लिए गए हैं, तो हम एक लाइन में केवल खत्म कर रहे हैं, पूरा फुल डिटेल में नहीं जा रहे हैं, ठीक है। Many bacteria synthesize their own folic acid, पहले तो रीजन समझो, हर बैक्टीरिया अपना फॉलिक एसिड खुद बनाता है, फॉलिक एसिड हमें भी चाहिए होता है, चाहिए होता है ब्लड सिंथेसिस के लिए, ओके, इनमें ब्लड नहीं होता लेकिन ठीक है, तुम कहो सर इनको भी ब्लड चाहिए क्या, इनको ब्लड नहीं चाहिए, ब्लड हमारे लिए होता है लेकिन फॉलिक एसिड हमारे लिए जरूरी होता है, ठीक है। Of which para amino benzoic acid PABA is a constituent, इस फॉलिक एसिड सिंथेसिस में पाबा एक कॉन्स्टिट्यूएंट है and is taken up from the medium, और ये मीडियम से उठाता है कौन, बैक्टीरिया सराउंडिंग से पाबा को लेकर के फॉलिक एसिड बनाता है, सिंपल सी बात, ठीक है। Sulphonamides being structural analogue of PABA, ये पाबा की तरह दिखता है, ये घुस जाता है जाके बैक्टीरिया के अंदर पाबा बन के, और फिर उसका काबा बना देता है <laughs> ठीक है। सल्फोनामाइड पाबा बन के बैक्टीरिया में घुस गया और उसका फिर काबा बना दिया, मतलब उसका फॉलिक एसिड सिंथेसिस बंद करवा दिया, ठीक है। Inhibit bacterial folate synthase so that folic acid is not, ये लाइन इसके आगे होनी चाहिए, is not formed and a number of essential metabolite metabolic reaction suffers, ठीक है। सफर मतलब बहुत सारे फिर मेटाबॉलिक रिएक्शंस नहीं होते हैं, ठीक है। तो बेटा मोड ऑफ एक्शन बहुत सिंपल है, वैसे ज़्यादा वो नहीं होते, लेकिन हाँ यहाँ पे मैं इस, इनके लास्ट के इनके कुछ करा दे रहा हूँ क्योंकि ये थोड़े से इंपॉर्टेंट भी हैं और कुछ एक आध स्टेट में एक एक दो दो क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। तुम लोग डरो नहीं, लेकिन नहीं आएगा नहीं आएगा नहीं आएगा, और एक या दो क्वेश्चन दो या तीन नंबर का आ गया है तो यही एक दो आते हैं, इसका मैं बता दे रहा हूं, ठीक है ना। आगे आते हैं, हम्म, ओके। नाउ ट्रिपल सल्फा क्या है? Triple sulpha it is the combination of three sulphonamides together, उसको हम ट्रिपल सल्फा बोलते हैं। Triple sulpha vaginal is used to treat vaginal infections caused by bacteria Gardnerella vaginalis. तो जो एक बैक्टीरिया के द्वारा एक वेजाइनल इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करने के लिए हम लोग ट्रिपल सल्फा का यूज करते हैं। The fixed dose combination of trimethoprim and sulfamethoxazole is called cotrimoxazole. ये मार्क करेंगे बेटा इसे, कोट्राइमोक्साजोल। कोट्राइमोक्साजोल, इसके अंदर कौन कौन है? ट्राइमिथोप्रिम एंड सल्फामिथोक्साजोल, ठीक है ना। तो अभी हम इसके जब वो देखेंगे, ठीक है, ये सल्फामिथोक्साजोल है और इसके साथ साथ में कौन होता है? ट्राइमिथोप्रिम। इनके कॉम्बिनेशन को हम लोग क्या बोलते हैं? कोट्राइमोक्साजोल कहते हैं।
कॉम्बिनेशन है 80 और 400, 160, 800, 20, 100, 40 और 200, ठीक है ना। बीडी इनकी डोज है, ये डोज के तौर पे याद आएगा। कोट्राइमोक्साजोल की कोई भी एक या दो डोज याद रख लोगे। अगर 80 400 वाली है तो 2 B D for 2 days, then 1 B D, उसके बाद 1 बीडी देंगे। अगर 160 800 वाली है तो डबल स्टैंड बोलते हैं इसको हम लोग, तो ये 1 बीडी दी जाएगी, है ना। 480 का दुगना हो गया 160, 400 का दुगना हो गया 800, ठीक है ना। तो कोट्राइमोक्साजोल क्या चीज है, ये कॉम्बिनेशन है ट्राइमिथोप्रिम ऑफ सल्फामिथोक्साजोल का। क्लियर है। नाउ क्लासिफिकेशन की बात करें तो short acting, intermediate acting, long acting और स्पेशल पर्पस। शॉर्ट एक्टिंग में सल्फाडायजीन, इंटरमीडिएट में सल्फामिथोक्साजोल, लॉन्ग एक्टिंग में सल्फाडॉक्सिन और सल्फा मिथोपायराजीन। स्पेशल पर्पस में आ जाएगा सल्फासेटामाइड सोडियम, सल्फासेलाजीन, सिल्वर सल्फाडायजीन और मेफेनाइड। क्लियर है बातें? ये क्लासिफिकेशन शॉर्ट, इंटरमीडिएट, लॉन्ग, एक एक तो याद करना है, तरीका मैं बता चुका हूं कैसे याद करना होता है इसको। आगे आते हैं, डोज देख लो जरा। सल्फाडायजीन या सल सल्फीसॉक्साजोल है ना, point five one gram Q I D, child के लिए डेढ़ सौ एम जी पर के जी, 4 से 6 डोज रहती हैं। सल्फामिथॉक्साजोल की 1 ग्राम बी आई डी और for 2 days then point five gram B I D. तो ठीक है, तो यहाँ पर सल्फोनामाइड कौन कौन है, ये तो सबसे अच्छा होता है तरीका, जैसे मैं पहले ही बता चुका हूँ कि अगर जब क्लासिफिकेशन जब याद रखते हैं तो इसके साथ में ही अगर यहाँ पर इसकी डोज भी मेंशन कर लिया करें, है ना, पहले बता चुका हूँ मैं, डोज साथ साथ में लिखो, डोज मत लिखो, सीधा लिखो 1 ग्राम, जो भी इसकी डोज है वो यहाँ पे लिख ली, तो वो सबसे अच्छा तरीका होता है। क्लासिफिकेशन और डोज एक साथ याद कर सकते हो, ठीक है। अदरवाइज डोज नहीं भी याद करोगे तो वो भी तरीका मैंने बताया है क्या करना है, है ना, सब पता है बेटा आप लोग, आप मुझसे पढ़ रहे हो तो आप लोग अब काफी होशियार हो चुके हो, ठीक है, ओके। तो ये डोज यहाँ पे याद कर लोगे, ठीक है। आई ड्रॉप है 10% 20%, ये याद कर लेना है यहाँ पर, उसमें कुछ खास नहीं है। ओके, सल्फा डॉक्सिन और सल्फा मेथोपायराजीन ये क्या है, is used in combination with pyrimethamine in malaria. Malaria में ये साथ में इसके कॉम्बिनेशन के साथ इस्तेमाल में आते हैं, ठीक है। डोज रहती है बॉडी वेट के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे लिख सकते हो dose according body weight, body weight के अकॉर्डिंग डोज रहेगी यहाँ पर, ठीक है। तो अल्सरेटिव कोलाइटिस आ गया अपना, उसके अंदर 2 से 4 ग्राम इन डिवाइडेड डोज, कौन, सल्फासेलाजीन, ठीक है ना। क्रीम आती है 1% जलने, जब कोई जल जाता है तो सिल्वर सल्फा डायजीन, ये तो देखा होगा, एक क्रीम आती है, ठीक है। तो ये डोजेज याद कर लेने हैं यहाँ पर। इंडिकेशन की बात करें तो बहुत सारी चीजें हैं जिनमें ये यूज होते हैं, जैसे कि toxoplasmosis, infection, infection caused by toxoplasma gondii, mild flu like infection, ये सब याद नहीं करना, केवल हमें डिजीज याद करनी है। टॉक्सोप्लाज्मोसिस कौन सी दवा दी जानी है इसकी भी जरूरत नहीं है, केवल इतना याद करना टॉक्सोप्लाज्मोसिस। जो बच्चे थोड़ा क्यूरियस हैं वो लोग पूरा याद कर सकते हैं, या फिर इस तरीके से जो बच्चे प्रिपरेशन वगैरह करेंगे आगे, तो ये बेटा तरीके हैं, सिर्फ क्या है कि आप इन तरीकों से याद कर सकते हैं। डिजीज कौन सी दवाइयाँ हैं, Then nocardiasis, ठीक है, देन ट्रैकोमा और inclusion conjunctivitis, lymphogranuloma venereum, infection of genitals, genitals मतलब जब प्राइवेट पार्ट्स होते हैं, and chancroid, sexual infection disease है ये भी एक, मलेरिया में बर्न जल गया है, यूटीआई में और अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। देखो ये तो बड़े कॉमन से आ गए, याद हो जाएँगे। क्लियर है, कहाँ का इस्तेमाल होंगे ये भी हमें पता चल गया। आगे आते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशन, वही हाइपर सेंसिटिविटी, रीनल इंपेयरमेंट, ठीक है, ये तो याद हो गया, क्या बार बार बच्चों में नहीं देना ये। क्लियर है बातें, ये बात क्लियर हो गई। अच्छा कॉन्ट्राइंडिकेशन हो गया, और आई थिंक ये लेक्चर भी अपना छोटू मोटू लेक्चर है, अपने फटाफट खत्म हो गए। थोड़ा सा याद करने वाली चीजें हैं, थोड़ा सा ब्रेन का इस्तेमाल करते हुए पढ़ेंगे, समझते हुए, तो फटाफट चीजें याद हो जाएंगी। क्लासिफिकेशन वाला पार्ट जरूर थोड़ा सा टफ होता है, तो क्लासिफिकेशन की मैंने पहले ही बता चुका हूँ, लिस्ट बना के रख लो, जितने भी ड्रग्स हैं दो दो करके याद करते चलो, उनका रिवाइज करते चलो, ठीक है ना। लिंक पीडीएफ का लेक्चर के नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो। ये हमारी एप्लीकेशन है अगर यूज करना चाहते हो तो, और इसका प्राइस मात्र ग्यारह सौ रुपये है। और उससे ज्यादा सबसे जरूरी चीज क्या है, पढ़ना है बेटा, पढ़ना जरूरी नहीं है, रिवाइज करना बहुत जरूरी है। रिवीजन, पढ़ के समझ में आ जाता होगा लेकिन भूल जाते हो, तो रिवाइज करते रहो और टॉपिक को दिमाग में सेट करते रहो। ओके, ऑल द बेस्ट।